चलो बेटा अब सामने देखो, सारे सामने देखो, सामने देखो। चैप्टर टू स्टार्ट कर रहे हैं। कल बाबू हमने ना जाते जाते एक टॉपिक पढ़ा था, starting a business basic factor. जब हम कोई बिजनेस स्टार्ट करते हैं क्या क्या फैक्टर हम दिमाग में रखते हैं, उनमें एक फैक्टर आया था choice of form of business organisation, और मैंने आपको कहा था कल हम पढ़ने वाले हैं, ठीक है। पांच तरीके से हो सकता है बिजनेस। देखो एक बात बता देता हूं आपको, लो पहले यही क्लियर करो। अगर प्राइवेट सेक्टर बिजनेस करता है या गवर्नमेंट बिजनेस करती है तो बिजनेस कोई भी कर सकता है। ये तो दिमाग में नहीं है ना कि गवर्नमेंट बिजनेस नहीं करती। बीएसएनएल क्या है, एमटीएनएल क्या है, इंडियन रेलवे क्या है। अगर गवर्नमेंट बिजनेस नहीं करती तो ये क्या है, गवर्नमेंट बिजनेस करती है, ठीक है। पब्लिक सेक्टर यानी कि गवर्नमेंट जब भी बिजनेस करती है बेटा वो तीन फॉर्म में करती है, ठीक है, वो तीन अलग अलग तरीके से करती है। ये हमारा चैप्टर थ्री है, करेंगे इसकी बात चैप्टर थ्री में, फिलहाल मेरा मुद्दा ये है, ठीक है। प्राइवेट सेक्टर जब भी बिजनेस करता है वो पांच फॉर्म में करता है, ठीक है। अब इसी की बात करनी है, ये पूरा चैप्टर टू है, ठीक है। पांच तरीके से बिजनेस कर सकते हैं हम, SOLE PROPRIETORSHIP, PARTNERSHIP, मैं कहता हूं और कोई नाम नहीं सुने तो तीन बंदों के, तीन चीजों के तो नाम ही सुन ही रखे इसमें, SOLE PROPRIETORSHIP, PARTNERSHIP, COMPANY, इनके तो नाम सुन ही रखे हैं, ठीक है। एक चीज होती है कोऑपरेटिव सोसाइटी और एक होती है एच यू एफ, प्यार से बोलते हैं H U F, Hindu undivided family या ज्वाइंट हिंदू फैमिली भी बोलते हैं, ठीक है। हम आज स्टार्ट करेंगे SOLE PROPRIETORSHIP से। एक बात ध्यान रखना बाबू, जब ये टॉपिक स्टार्ट होगा ना, पहले टॉपिक को बहुत बहुत स्लो पढ़ाऊंगा ताकि ये बिल्कुल समझ में आए। जब ये समझ में आ जाएगा, यहां पर पेस थोड़ी सी बढ़ेगी, फिर यहां पर बहुत बढ़ जाएगी, ठीक है। आज यहां तक अगर मैं टच कर गया तो बस बहुत होगा, फिर तो ये कल आधे पौने घंटे का काम है मेरा, ठीक है। मुझे खत्म यहां तक करना है, ठीक है। चलो बात करते हैं। अब सबसे पहले टॉपिक स्टार्ट होगा SOLE PROPRIETORSHIP। सब सामने देखेंगे, अभी बुक्स नहीं चाहिए, जब चाहिए होंगी खुद बताऊंगा आपको।
चलो जी सामने देखना बेटा, SOLE PROPRIETORSHIP का मैंने मीनिंग लिखा है, आराम से समझेंगे जरा इसको, आराम से कवर करते हैं, ठीक है। क्या लिखा है? Sole proprietorship refers to the form of business organisation which is owned, managed and controlled by a single person who is the recipient of all profit and the bearer of all risk. देखो अभी ना आपको ना पढ़ने में कुछ अजीब नहीं लगा होगा, लेकिन कंपैरिजन मैं अभी से ही शुरू कर दूंगा, ठीक है। हो सकता है कुछ बातें 15-20 मिनट के लिए रटनी पड़ जाए तो टेंशन नहीं लेनी आपने, ठीक है बाबू। कहता है SOLE PROPRIETORSHIP एक ऐसी फॉर्म ऑफ BUSINESS ORGANISATION है जिसमें एक सिंगल पर्सन सब कुछ कर रहा है, वही ऑनर है, वही मैनेजमेंट है, वही कंट्रोलर है। बाबू आपको लग रहा होगा इसमें कुछ अजीब नहीं है, जो ऑनर होता है वही तो मैनेजमेंट करता है, उसी के हाथ में तो कंट्रोल होता है। नहीं बेटा, ऐसा नहीं होता, हर फॉर्म में ऐसा नहीं होता। मैं यहीं पर कर, कंपेयर कराना जरूरी समझ रहा हूं बेटा, चाहे मुझे पता है आपको आधी से ज्यादा बातें भी पता नहीं है, लेकिन मैं यहीं कंपेयर करा रहा हूं। देखो सुनो मेरी बात, जब आप कंपेयर करके पढ़ोगे ना चैप्टर बहुत आसान लगेगा, कंपेयर ही करना है बाबू। कंपनी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचोगे ना तो बेटा कंपनी में ना ऑनर अलग लोग होते हैं और बेटा कंट्रोलर या मैनेजमेंट कह लो ये अलग लोगों के हाथ में होता है। पता है आपको ये बात? नहीं पता होगी, आधे, आधों को भी नहीं पता होगी। बेटा ऑनर पता है कौन होता है कंपनी में? इक्विटी शेयर होल्डर। और मैनेजमेंट पता है किसके हाथ में होता है? Board of director. यहां आपको अजीब नहीं लगा होगा क्योंकि आपकी सोच पता है क्या रहती है, जो ऑनर होता है वही मैनेजमेंट करता है, कंट्रोल भी तो उसी का ही होता है। ऐसा नहीं है हर जगह पर, इसलिए कंपेयर करा रहा हूं ताकि आपके दिमाग में आप फिट हो, ठीक है। Sole proprietorship refers to the form of business organization which is owned, managed and controlled by a single person. वही सिंगल पर्सन ऑनर भी है, मैनेजमेंट और कंट्रोल यानी कि सारी डिसीजन मेकिंग भी उसी की है। Who is the recipient of all profit. अगर बेटा उसका बिजनेस तरक्की करता है तो सारा प्रॉफिट उसका है and bearer of all risk. और अगर बेटा कोई रिस्क आता है, कोई लॉसेज इंकर होते हैं तो बेटा अकेले बियर करने हैं। समझ आए? मीनिंग तो सिंपल है, बहुत आसान है, इजी है, ठीक है। वैसे भी मैंने इसकी आधी बातें टच नहीं करी, अगर मैं डिटेल्ड पढ़ाना शुरू कर दूं तो वॉट लग जाएगी। मैं फीचर में डिटेल्ड पढ़ाऊंगा, मेरे को क्या-क्या बातें टच करनी है ये लो।
एक ये बात टच करूंगा और ये एक बात टच करूंगा, ये करूंगा फीचर में टच, ठीक है। फिलहाल जितना ऊपर ऊपर से समझाना था वो आपको समझ आ गया कि मीनिंग है क्या, ठीक है। अब फीचर स्टार्ट करेंगे, बस आपकी जिम्मेदारी ये होगी कि आप मुझे हेडिंग बताओगे एक पर्सन, आप बता देना सिमर, ठीक है। बस आप हेडिंग बताओगे, मैटर आप सबने मेरे से ही सुनना है, आप बुक नहीं भी खोलोगे, बाकी सब तो कोई टेंशन है नहीं, ठीक है। पहली हेडिंग क्या है? Formation and closure. बाबू देखो एक बात सुन लो, अब हम क्या पढ़ने जा रहे हैं, अब ये पांच टॉपिक है हमारे सामने, इन सबके फीचर है, इन सबके एडवांटेजेस है, इन सबके डिसएडवांटेजेस है हमारे कोर्स में। यानी कि पहले SOLE PROPRIETORSHIP पढ़ेंगे, उसके फीचर पढ़ेंगे, उसके एडवांटेजेस पढ़ेंगे, उसके डिसएडवांटेजेस पढ़ेंगे। ऐसे ही PARTNERSHIP में, ऐसे ही कंपनी में, कोऑपरेटिव में भी और एचयूएफ में भी। बाबू कंपनी और PARTNERSHIP में इसके अलावा भी बहुत सारे टॉपिक है, ठीक है। ये सबसे ज्यादा डिटेल्ड है दोनों, ठीक है, इसलिए बाबू बोल रहा हूं बहुत लेंदी चैप्टर है, ठीक है। और एक बात अभी समझ लेना, फीचर से ही निकलने वाली एडवांटेज और फीचर से ही निकलने वाली है डिसएडवांटेज। कल मैं क्लियर कर चुका हूं ना ये बात, ठीक है ना। फीचर, भगवान ने हमारे को आंखें दी हैं, फीचर है, सुंदर आंखें दी हैं, एडवांटेज है। खराब किसी को दी नहीं, अगर दी होती तो वो डिसएडवांटेज था, निकलता फीचर से ही, ठीक है। तो फीचर अगर बहुत ध्यान से पढ़ोगे तो आधी एडवांटेजेस और डिसएडवांटेज तो वैसे ही, ठीक है। चलो अब करना शुरू करते हैं बात। सबसे पहला फीचर है फॉर्मेशन एंड क्लोजर। अब सुनो बाबू, जब मेरिट पढ़ोगे ना इसकी, तो मेरिट में लिखा होगा ease in formation and closure, आसान है फॉर्मेशन करना और क्लोजर करना। लेकिन यहां पर फीचर में क्या लिखा है? फॉर्मेशन एंड क्लोजर। जैसे आपको आंखें दी हैं, सुंदर दी हैं तो एडवांटेज में लिखा है, ठीक है। फॉर्मेशन एंड क्लोजर का क्या मतलब है? बिजनेस कैसे शुरू होता है और कैसे खत्म होता है? बेटा hardly any legal formality is required in the formation of sole proprietorship firm. अगर सोल प्रोपराइटर में बिजनेस करना है, एक अकेले इंसान ने बिजनेस करना है ना, शायद ही कोई फॉर्मेलिटी है, कोई फॉर्मेलिटी नहीं है गवर्नमेंट की तरफ से, कोई लीगल डॉक्यूमेंट ही नहीं है गवर्नमेंट की तरफ से। दो in some cases one may require a licence. ज्यादा से ज्यादा क्या मांगा जा सकता है? लाइसेंस। वो भी किस लिए? सेंसिटिव बिजनेस कर रहे हो तो, या जो बेटा नेशनल थ्रेट है हमारे लिए, हो सकते हैं ना आर्म्स एंड एम्यूनिशन बिजनेस करने दे आपको बिना लाइसेंस के, हथियारों का धंधा कर लो, ऐसे ही करने देंगे क्या? ऐसे तो नहीं करने देंगे। सेंसिटिव है, नेशनल थ्रेट हो सकता है, ठीक है ना। या लिकर है, गवर्नमेंट चाहती नहीं प्रमोट करना, सिगरेट है, टोबैको है, बेटा इन चीजों के लिए आपको लाइसेंस चाहिए। अदरवाइज सोल प्रोपराइटर में कोई लीगली कोई डॉक्यूमेंट नहीं चाहिए आपको, ठीक है। आपको यह भी बता देता हूं, SOLE PROPRIETORSHIP फर्म किसी भी एक्ट से गवर्न नहीं होती, यानी कि कोई भी कानून नहीं लगता। अब एक और मुद्दा आ गया, what do you mean by act? ये क्या होता है? ये क्या होता है? कानून, ठीक है। सुना है इंडियन पार्टनरशिप एक्ट, कभी नाम सुना है? कंपनीज एक्ट। अच्छा, कोई चीज एक्ट कैसे बनती है?
ये तो जानना बड़ा जरूरी है, डिटेल्ड नहीं पढ़ोगे फिर फायदा क्या मेरे पास आने का, ठीक है। मैं तो पढ़ाऊंगा ही बहुत डिटेल्ड। एक्ट का क्या मतलब होता है, एक्ट बनता कैसे है? देखो एक बात सुनो बाबू, इंडिया में कानून बनाने की जिम्मेदारी पार्लियामेंट की है, ठीक है। होता क्या है बाबू, जो आपकी रूलिंग पार्टी होती है, फिलहाल बीजेपी, ठीक है, वो क्या करती है, फर्स्ट हाउस ऑफ पार्लियामेंट में पहले एक बिल आती है। फर्स्ट हाउस ऑफ पार्लियामेंट कौन सा है? लोकसभा, ठीक है, बिल आती है। जब वो मेजॉरिटी से पास हो जाता है लोकसभा से, फिर वो जाता है राज्यसभा में, सेकंड हाउस ऑफ पार्लियामेंट। अगर वहां भी मेजॉरिटी से पास हो जाता है, फिर बेटा प्रेसिडेंट उसके ऊपर साइन करता है, जो कि फिलहाल मैं हूं, ठीक है। प्रेसिडेंट साइन करता है, जैसे ही साइन होएंगे बेटा वो चीज कानून बन जाएगी। उसे बोलते हैं एक्ट। पहले उसे बोलते हैं बिल, जब वो पास हो जाता है तो उसे बोलते हैं एक्ट। समझ में आई कानून कैसे बनता है इंडिया में, ठीक है। और बेटा जब भी किसी कानून का जिक्र करोगे उसका ईयर जरूर मेंशन करोगे, ठीक है। कंपनीज एक्ट 2013, कंपनीज एक्ट पुराना था 1956, यानी कि 1956 में पास हुआ होगा, दोबारा 2013 में, ठीक है। बात समझ में आई? पार्लियामेंट कब बनी हमारी? अरे पढ़े लिखे बच्चे, पार्लियामेंट कब बनी हमारी? दिन बता दो बस आज, क्या डेट थी? अरे कैसे निकम्मे हो तुम, चुल्लू भर पानी में डूब मरो बाबू। पता कैसे मरते हैं? लो दो बूंद पानी लो, नाक में डालो, सांस ना आने तो खत्म बंदा। तुम्हें ये नहीं पता पार्लियामेंट कब बनी? अबे रिपब्लिक डे क्यों सेलिब्रेट करते हो पागलो? 26 जनवरी 1950, 26 ऑफ जनवरी 1950 में पार्लियामेंट बनी, ठीक है। अभी मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि मैं इसका इस्तेमाल करूंगा थोड़ी देर के बाद इस टर्म का, ठीक है। और बहुत मजा आने वाला है आपको, मैंने पहले ही कहा था। और यहां से मेरी स्ट्रेंथ शुरू होती है, बता रहा हूं आपको, ठीक है, इस चैप्टर से शुरू होगा, ठीक है। अब वापसी आ रहा हूं मैं बेटा, SOLE PROPRIETORSHIP किसी भी एक्ट से गवर्न नहीं होती है, यानी कि कोई भी कानून SOLE PROPRIETORSHIP पे नहीं लगता बेटा। बाकी चारों पे कोई ना कोई कानून लगता है, PARTNERSHIP पे भी लगता है, कंपनीज पे भी लगता है, कोऑपरेटिव सोसाइटी पे भी लगता है और HUF पे भी लगता है, लेकिन SOLE PROPRIETORSHIP किसी भी एक्ट से गवर्न नहीं होती। इसीलिए बेटा कोई लीगल फॉर्मेलिटी भी नहीं चाहिए, ज्यादा से ज्यादा लाइसेंस मांगा जा सकता है। और क्लोजर, क्लोजर भी बहुत आसान बेटा, दुकान का शटर डाउन कर देना और ताला लगा देना, अगले दिन से दुकान ना खोलना, कोई लीगल फॉर्मेलिटी नहीं है बिजनेस बंद करने के लिए। आपको बता देता हूं बेटा, कंपनी बंद करानी है ना तो हाई कोर्ट की अप्रूवल लेनी पड़ती है। कंपनी स्टार्ट करना आसान होगा क्लोजर के कंपैरिजन में, स्टार्ट करना भी बहुत मुश्किल है लेकिन क्लोजर के कंपैरिजन में आसान है। क्लोजर करना कंपनी का महाभारत है, ठीक है, आपके कोर्स में फॉर्मेशन ऑफ अ कंपनी है ना, closure of a company CA final में बढ़ाते हैं। समझ आई बात? क्लोजर कितना मुश्किल होगा, समझ आई बात? इस, इसलिए बेटा यहां पर बताना जरूरी है कि SOLE PROPRIETORSHIP का क्लोजर भी बहुत आसान है, कोई लीगल फॉर्मेलिटी नहीं है। दुकान का शटर डाउन करो, बिजनेस बंद हो गया, किसी को कुछ नहीं बताना कि हम बिजनेस करना चाह रहे हैं कि नहीं। बात क्लियर? इतनी बात में कोई समस्या? बढ़े आगे। सेकंड फीचर लाइबिलिटी होगा, ठीक है, सेकंड फीचर है लाइबिलिटी। लो इसका जिक्र करना है मेरे को। अब यहां पर ना बाबू बात बहुत बहुत आराम से समझनी है, क्योंकि ये बात कई बार रिपीट होगी, कई बार, ठीक है। जब भी टॉपिक आएगा ना लाइबिलिटी, आपको हमेशा डिसाइड करना होगा whether your liability is limited और इट इज अनलिमिटेड। हमेशा यही डिसाइड करना होगा, लाइबिलिटी लिमिटेड है या अनलिमिटेड है, ये डिसाइड करना होगा। अभी पता लगता है दोनों बातों का मतलब, टेंशन मत लो। लेकिन मैं ये बता देता हूं थोड़ी देर के लिए, SOLE PROPRIETORSHIP में आपकी लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है। अनलिमिटेड का मतलब समझते हो? अब सुनना, in case my business assets are not sufficient to meet the business liability, your personal asset could also be sold out. कहने का मतलब क्या है बाबू, आपने बिजनेस एसेट्स 50 लाख रुपए की लगाई, ठीक है, ठीक है। बिजनेस एसेट्स से मतलब शॉप्स की, शॉप की वैल्यू, फर्नीचर फिटिंग और उसमें पड़ा हुआ गुड्स, इन सब की कीमत है 50 लाख रुपए, ठीक है। और आपके ऊपर बेटा कर्जे चढ़ गए, बिजनेस लाइबिलिटीज चढ़ गई, मान लो 80 लैक्स, ठीक है। कोर्ट ने क्या करा, ऑर्डर दे दिया ये सारी बिजनेस एसेट को बेच दो। बेच दी गई सारी की सारी बिजनेस एसेट, कर्जा चुकता दिया गया 50 लाख रुपए। क्या अभी भी कर्जा पड़ा हुआ है? हाँ, अभी भी पड़ा हुआ है। बेटा अनलिमिटेड लाइबिलिटी का मतलब पता है क्या होता है? अगर आपकी बिजनेस एसेट्स इतनी नहीं है कि बिजनेस लाइबिलिटी को पूरा चुकता पाए, तो बेटा आपकी पर्सनल एसेट्स को बेचा जा सकता है। समझ आई बात? अगर ये लाइबिलिटी लिमिटेड होती, जो नहीं है, अगर होती तो बेटा ज्यादा से ज्यादा आंच सिर्फ बिजनेस एसेट पर आ सकती थी, पर्सनल एसेट तक बात जाएगी ही नहीं। अगर जब भी वर्ड यूज करूंगा लिमिटेड लाइबिलिटी, अब ये आप याद रख लो, मुझे आपने बताना है, जब भी वर्ड यूज करूंगा मैं लिमिटेड लाइबिलिटी, वहां पर मतलब क्या होगा, आज सिर्फ बिजनेस एसेट्स पर आएगी, पर्सनल एसेट तक बात नहीं जाएगी। लेकिन बेटा यहां पर आपकी लाइबिलिटी कैसी है? अनलिमिटेड है। अनलिमिटेड में क्या होगा, पर्सनल एसेट्स भी बेचेगी कोर्ट। मान लो आपके पास पर्सनल एसेट 35 लाख रुपए की है, क्या 35 लाख से 30 लाख दिए जा सकते हैं? दिए जा सकते हैं। बाबू पर्सनल एसेट में क्या क्या आ सकता है?
सोल, सोल प्रोपराइटर के नाम उसका कोई घर है बेचा जा सकता है, उसके नाम कोई फोर व्हीलर है, टू व्हीलर है बेचा जा सकता है, उसके घर का फ्रिज, टीवी, एसी सब बेचा जा सकता है, इवन बर्तन भी, भांडे भी बिक जाएंगे। ठीक है, बात समझ में आई? इतनी बात समझ में आई? लेकिन आपको क्या लगता है बुक में इतनी लिखी हुई है, मैंने इतनी पढ़ानी है? अब तो शुरू हुआ हूं मैं। पर्सनल एसेट बीस लाख रुपए की है, मजा तो यहीं से शुरू होता है। बुक में नहीं लिखा हुआ लेकिन समझना तो है बेटा। ठीक है, तीस लाख रुपए का कर्जा देना है, पर्सनल एसेट भी बीस की है, तो कोर्ट ने कहा बीस लाख की तो ये बेचो, कर्जा चुकता, चुकता पाएगी बीस लाख तीस लाख का? नहीं, दस लाख अभी बचा। तो कोर्ट कहेगी कोई नहीं, आप किडनी, आपकी किडनी दस लाख रुपए की है, क्योंकि आप सिगरेट नहीं पीते, किडनी ठीक ठाक भाव पे बिकेगी, दस लाख रुपए दे दो। किडनी बिकवा दें या आंख बिकवाएं, क्या करें बताओ बेटा? ऐसा कुछ नहीं होगा। बीस लाख रुपए दिए जाएंगे, बचे दस लाख, ये क्या होगा इसके लिए समझो बेटा। कोर्ट बोलेगी सोल प्रोपराइटर को अपने आप को इंसॉल्वेंट डिक्लेयर कराओ। इंसॉल्वेंट समझते हो ना, दिवालिया हो गया इंसान, कंगाल हो गया। और उसके लिए कोर्ट क्या कहती है, कम से कम दो न्यूज़पेपर में अपनी फोटो निकलवाओ जो आपके एरिया में जाती है, उसमें लिखवाओ मैं कंगाल हो चुका हूं, मैं दिवाली हो चुका हूं, मुझे कोई कर्जा ना दे, और ऐसा कुछ सब कुछ। मैटर भी लिखवाना होता है, अपनी फोटो भी निकलवानी होती है। समझ आए? ऐसा करने के बाद आप दस लाख से फ्री, कुछ नहीं देना। समझ आई बात? ये बुक में नहीं लिखी हुई, ऐसी बातें मत लिख कर आना, ठीक है? टीचर को भी नहीं पता तुम्हारे। ओके बात? वैसे इसके, इससे रिलेटेड बहुत सारी इलीगल बातें भी होती है, वो बाद में बता दूंगा कैमरे बंद होने के बाद, ठीक है? इतनी बात ओके है क्या?
Bearer and profit receipt.
चलो जी बेटा, नेक्स्ट फीचर है sole risk bearer and profit recipient. Sole risk bearer and profit recipient बाबू, यानी कि यही बात आ गई। और मैंने कहा था मैं यहां पर थोड़ा सा डिटेल्ड बोलूंगा बाबू, अब ये बात भी समझ लो। देखो यही बोल रहा हूं, कंपैरिजन से पढ़ोगे चैप्टर आप ये। अब कंपेयर करते हैं हम इसको अभी से पार्टनरशिप फर्म से। बेटा मेरी पार्टनरशिप फर्म है, अगर मैं प्रॉफिट कमाता हूं, क्या सारा मेरा है क्या? नहीं, मेरे को शेयर करना पड़ता है ना। पार्टनरशिप फर्म है बेटा, profit is shared among the number of partners and loss is also shared among the number of partner. लेकिन बेटा in case of a sole proprietary firm, you are the recipient of all profit and the bearer of all risk. बेटा यहां पर अगर आपने मेहनत करी है और आपकी किस्मत चमक रही है और आप दिन दूनी रात चौगनी तरक्की कर रहे हो, सारा पैसा आप ही का है। और गलती से बेटा अगर लॉसेस हो रहे हैं तो वो भी आपको अकेले बियर करना है, ये कोई पार्टनरशिप फर्म नहीं है कोई आ जाएगा आपके साथ लॉस बियर करने के लिए।
कंपैरिजन से आसान होगा पढ़ना, लगा ना कि आसान है। समझ आई बात? तीनों बातें समझ आई अब तक? फॉर्मेशन एंड क्लोजर, लाइबिलिटी की मैंने बात करी, और तीसरी बात करी sole risk bearer and profit recipient. Fourth one is control. बाबू अब ये आ गई बात कंट्रोल। देखो एक बात सुनो, in case of sole proprietary firm 100% control lies in the hand of proprietor only. 100 के 100% कंट्रोल किसका है? उसी एक पर्सन का है, ठीक है ना बाबू। पार्टनरशिप फर्म होती तो मान लो तीन पार्टनर है, एक पर्सन कह सकता है नहीं नहीं सारे डिसीजन मैं लूंगा, दो कहेंगे हम अभी छोड़ते हैं पार्टनरशिप फर्म, तू लेगा क्या सारे डिसीजन, म्यूचुअल कंसेंट से लेंगे डिसीजन, यही बोला जाएगा ना पार्टनरशिप फर्म में बेटा। लेकिन यहां पर क्या है, 100% कंट्रोल आपका है। सजेशन सुनना सुन सकते हो किसी का, लेकिन उसको मानना क्या जरूरी है? आपके ऊपर क्या, क्या किसी का सजेशन बाइंड करता है आपको? 100% कंट्रोल आपका है। ये यही एक मेरिट भी क्लियर कर देता हूं, मेरिट के टाइम पर नहीं समझाऊंगा, मेरिट आएगी क्विक डिसीजन मेकिंग पहली हेडिंग। कहता है SOLE PROPRIETORSHIP में decision making is very quick. पता है क्यों क्विक क्यों है? क्योंकि बेटा 100% कंट्रोल आपका है। यही सोच कर देख लो, पार्टनरशिप फर्म हो और बाबू मान लो तीन ही पार्टनर हो, तीन पार्टनर अलग अलग स्टेट में रहते हैं, एक जे एंड के में रहता है, एक मान लो कर्नाटका में रहता है और एक मान लो महाराष्ट्र में रहता है, ठीक है। और आपके एक पार्टनर को कोई अपॉर्चुनिटी दिखाई दे रही है, चलो अब क्या होगा, पहले तो तीनों एक जगह पर आने का प्लान बनाओ, एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे हुए हो गए, दो ने कह दिया इन्वेस्ट कर दो इस प्रोजेक्ट में, एक ने कह दिया नहीं करो। समझ में आ रही है परेशानियां कितनी है? यही SOLE PROPRIETORSHIP फर्म है बेटा। Decision making is very quick, very immediate and very prompt. अकेले हो, सारा कंट्रोल आपका है, किसी की सुननी थोड़ी है, सजेशन सुन सकते हैं लेकिन मानना जरूरी थोड़ी है, it is up to you, ठीक है ना। इसलिए बेटा SOLE PROPRIETORSHIP firm market opportunity को जल्दी कैपिटलाइज करती है। अगर इनके सामने कोई अपॉर्चुनिटी आती है तो ये कैपिटलाइज जल्दी कर जाते हैं। कंपनी में भी यही परेशानियां हैं बाबू। 12 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हो सकता है मैक्सिमम, 12 बोर्ड ऑफ डायरेक्टर बैठे हैं एक जगह पर, 6 ने कह दिया इन्वेस्ट करो, 6 ने कह दिया मत करो, लड़ते रहो। जब तक वो एक प्लेटफॉर्म पे एग्री करते हैं तब तक अपॉर्चुनिटी कहीं के कहीं। SOLE PROPRIETORSHIP का ये एडवांटेज है, कंट्रोल आपका है, डिसीजन मेकिंग आपकी है, जजमेंट आपकी है, आप बड़ी इमीडिएट जजमेंट ले सकते हो। समझ आई बात? कंट्रोल भी और क्विक डिसीजन मेकिंग भी लगभग एक जैसा है लिखना। ओके बात। फिफ्थ वन is No separate entity. अब बड़े काम की बात, ये बहुत काम की बात है, ये ज-, आराम से समझना बेटा। In the eyes of law proprietor, proprietor और उसका बिजनेस, यानी कि बिजनेस और बिजनेसमैन अलग नहीं है। There is no separate entity, ये दोनों एक है। Accounts के लिए बात बता देता हूं, अभी आप Accounts में कंफ्यूज हो जाओगे बेटा। आप Accounts में अजम्पशन लेते हो, Accounts में आप अजम्पशन लेते हो, बिजनेस तू अलग बात, बिजनेसमैन तू अलग बात। याद है आपको? नहीं बताते ऐसा, ठीक है। आपने कैपिटल डाल लिया, आप बिजनेसमैन, बिजनेस में कैपिटल डाली, आप क्या कहते हो बिजनेस को? बिजनेस ला मुझे इंटरेस्ट ऑन कैपिटल दे, मैंने तेरे में पैसे इन्वेस्ट कर रखे हैं, मुझे ब्याज दे। नहीं देते इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। अगर ये दोनों एक मान लेते वहां पर Accounts बनते, कभी Accounts ही नहीं बन सकते, खत्म। आपको पता है आप कैपिटल कहां दिखाते हो? Liability side. क्यों लायबिलिटी साइड? क्यों? कि मैंने पैसा वापस करना है, बिजनेस कह रहा है, बिजनेस के Accounts बन रहे हैं ना, बिजनेस कह रहा है मैंने किसी से कैपिटल ली हुई है, वो किसी कौन है? वो बिजनेसमैन है, उसके पैसे वापस करने हैं, तभी तो लायबिलिटी में दिखा रहे हो। पढ़ ली तुमने Accounts, आता आता जाता कुछ नहीं तुम्हारे को वैसे, ठीक है। किसी दिन मैं पढ़ाऊंगा थ्योरी तुम्हें Accounts की, घबराओ ना, टेंशन ना लो, <laughs> ठीक है। अब मेरी बात सुनो बेटा, वो अजम्पशन है, ट्रू रियलिटी है। बिजनेस और बिजनेसमैन में कोई सेपरेट एंटिटी नहीं होती, ये दोनों क्या है? एक ही बात है। मैं कहता अगर गलती से कोर्ट कह देती है दोनों अलग-अलग बात है तो क्या हो जाता? फिर पता क्या होता? देखो सुनो, एक फर्म है, तुम्हें बहुत अच्छे से पता है कौन है,
SUCCESSMANTRA.
SUCCESSMANTRA, और इसका एक प्रोपराइटर है, हाँ ठीक है। अब मेरी बात सुनो, अगर कोर्ट कह देती है दोनों अलग-अलग है, SUCCESSMANTRA अलग बात, मनीष कालरा अलग बात, तो आज ही ले लेता SUCCESSMANTRA के नाम पे 500 करोड़ का लोन। और जब भी बैंक मेरे से मांगना आता मैं कहता निकलवा ले SUCCESSMANTRA से, मुझे क्या पता कौन है भाई। अलग-अलग कर सकते हैं? नहीं कर सकते भाई, ये दोनों एक ही बात है। SUCCESSMANTRA हो या मनीष कालरा, ये दोनों एक ही बात है, ठीक है ना। समझ आई बात? There is no separate entity between the business and the businessman. They are the one and the same thing in the eyes of law. समझ आई बात? Fit fine. And last one is lack of business continuity. ठीक है बाबू, बिजनेस में कंटिन्यूटी नहीं है। क्यों? एक सिंगल पर्सन है यार, उसकी डेथ हो जाए, इंसॉल्वेंसी हो जाए, फिजिकल इल हो जाए, मेंटल इल हो जाए, इम्प्रिजनमेंट हो जाए, बिजनेस में कम्स टू एन एंड।
हो सकता है ना खत्म बिजनेस। एक इंसान है मर गया तो खत्म हो जाएगा, जेल होगी तो कुछ टाइम के लिए खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। फिजिकली इल हो गया तो कुछ टाइम के लिए बिजनेस रुक जाएगा, मेंटली इल हो गया तो बिजनेस खत्म हो जाएगा, इंसॉल्वेंसी होगी तो कोर्ट बिजनेस नहीं करने देगी कुछ दिन के लिए, बाकी तुम्हें पता है, ठीक है। बात समझ में आई कि बिजनेस में कंटिन्यूटी नहीं है। अब मैंने छह फीचर बहुत तसल्ली से पढ़ाए, आपको कोई प्रॉब्लम है तो बताओ, नहीं तो कंटिन्यू करते हैं आगे, करें आगे। एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस बेटा बहुत सारी कवर हो चुकी होंगी फीचर में, ठीक है। तो बेटा सिक्स्थ एडवांटेज क्या लिखी है? सिक्स्थ हो गया, fifth, ease of formation and closure, क्या, क्या नंबर है? Sixth, fifth, ease of formation and closure cover हो चुकी है। पहला जो फीचर था फॉर्मेशन एंड क्लोजर, वही क्या है, फिफ्थ एडवांटेज है, मेरिट है, ठीक है ना। फर्स्ट क्या है? First merit, quick decision making cover हो चुकी है कंट्रोल में, पक्का। Second one confidentiality of information, बड़े काम की बात। कॉन्फिडेंशियलिटी मतलब सीक्रेसी, कहता है इंफॉर्मेशन सीक्रेट रहती है SOLE PROPRIETORSHIP फर्म में। अच्छा सीक्रेट रहती है, हाँ बिल्कुल। बाबू देखो एक बात सुनो, हर बिजनेस का एक ट्रेड सीक्रेट होता है, ये पता है आपको? हर, हर ट्रेड का एक ट्रेड सीक्रेट है और हम चाहते हैं वो किसी को ना पता लगे। जनरली बता दूं क्या बात नहीं चाहते हम पता लगे, हमारा सप्लायर कौन है जिससे हम गुड्स खरीदते हैं और हमारा कस्टमर कौन है जिसको हम गुड्स बेचते हैं। अगर ये बात आपके कॉम्पिटिटर को पता लग जाए तो आपकी हालत खराब हो सकती है, मानते हो बात? हम कभी नहीं चाहते ना ये दो बातें किसी को पता लगे, है ना, किस सप्लायर से हम गुड्स खरीदते हैं और किस कस्टमर को हम गुड्स बेचते हैं, ये नहीं पता लगनी चाहिए किसी को बात, ठीक है। आपको लगता है SOLE PROPRIETORSHIP में पता लगती होगी? एक इंसान है, खुद तो बताएगा नहीं, अपना बिजनेस चौपट तो करेगा नहीं। दूसरी बात क्या है, इसको कहीं Accounts पब्लिश नहीं करने होते, बनाने जरूर होते हैं, पब्लिश कहीं नहीं करने होते। न्यूज़पेपर में देखे कभी, वेबसाइट्स पे Accounts डाल रखे हैं, SOLE PROPRIETORSHIP नहीं डालते। कंपनी का पता क्या हाल है? कंपेयर यहीं कराऊंगा तभी समझ में आएगा। कंपनी का पता क्या हाल है? एनुअल रिपोर्ट बनानी होती है हर साल, हर शेयर होल्डर को एनुअल रिपोर्ट्स दी जाती हैं, पूरे Accounts. और आपको कोई डाउट हो तो अभी मैं वेबसाइट खोलकर दिखा देता हूं, जिस कंपनी के कहोगे उस कंपनी के Accounts. और अभी यार छोड़ो डाउट की बात यार, तुम्हारे ग्रुप में आज कम से कम 15-20 कंपनी के Accounts भेजूंगा, पढ़ लेना, सारे सप्लायर के नाम पढ़ लेना, सारे के सारे कस्टमर के नाम पढ़ लेना, पूरे के पूरे डिटेल्ड Accounts होते हैं, पूरे के पूरे। कितने पेज की होती होगी एनुअल रिपोर्ट अंदाजा है? अगले साल प्रोजेक्ट, अगले साल प्रोजेक्ट बनाना है आपने बोर्ड्स के लिए, 250 पेज की।
हाँ, डरा नहीं रहा आपको, तो 30 ही पेज लिखने होते हैं उसमें से, वैसे 250 पेज की होती है एनुअल रिपोर्ट, इतने डिटेल्ड Accounts होते हैं। समझ आई बात बेटा? कंपनीज और सुन लो, कई बार बहुत सारी कंपनीज को क्वार्टरली रिपोर्ट्स भी देनी होती हैं, तो वो क्वार्टर बेसिस पे भी Accounts बनाती हैं हर 3 महीने में, और पब्लिश भी कराते हैं न्यूज़पेपर में, और अपनी वेबसाइट पे भी पब्लिश करते हैं। तो बेटा क्या वहाँ कॉन्फिडेंशियलिटी है? नहीं है। कंपनी लेवल पर कोई कॉन्फिडेंशियलिटी नहीं, लेकिन SOLE PROPRIETORSHIP पे दे-, देखो आपकी इंफॉर्मेशन हमेशा और हमेशा सीक्रेट बनी रहती है। समझ आई बात? कैसे सीक्रेसी है? नेक्स्ट वन, नेक्स्ट हेडिंग क्या है? डायरेक्ट इंसेंटिव। ये नहीं पढ़ानी अभी, 10-15 मिनट क्या बल्कि आधा एक घंटा छोड़ दो, मैं अभी कोई चीज रटवाना नहीं चाहता बेटा। डायरेक्ट इंसेंटिव अगर अभी पढ़ाऊँगा तो रटवा के समझाऊँगा, अभी नहीं समझाना। जब कंपनी हो जाएगा तो याद करा देना कि आपने एक हेडिंग छोड़ी थी, यार तुम याद नहीं कराते, ठीक है ना, तुम सोचते हो भैया को आती नहीं तभी नहीं करा रहे अभी, ठीक है, याद कराना जरा मेरे को, तब बताऊँगा आपको, ठीक है। फोर्थ क्या है?
Sense of accomplishment.
Sense of accomplishment basically means sense of satisfaction. Sense of accomplishment मतलब सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन। कहते हैं SOLE PROPRIETORSHIP में सेटिस्फैक्शन बहुत रहता है, पता है क्यों? मान लो बिजनेस बहुत तरक्की कर रहा है, 1 लाख से शुरू कर आप 10 लाख तक ले गए, हाँ, मेरे डिसीजन देखे कितनी मेहनत करी मैंने, तो सेंस ऑफ सेटिस्फैक्शन रहता है कि मेरी वजह से है सब कुछ। और मैं कहता हूँ लॉस हो गया, 10 लगा, लाख लगाए 1 लाख पे पहुँच गए, तो तब भी एक सेटिस्फैक्शन रहता है कि कम से कम डिसीजन तो मेरे थे। पार्टनरशिप में हाल बताऊँ बाबू, 3 पार्टनर है ए बी सी, ठीक है। अगर सी किसी, अभी थोड़ी देर के लिए रटना पड़ेगा ये पोर्शन भी, सी किसी प्रोजेक्ट पे अगर साइन कराए ना तो वो पूरी पार्टनरशिप फर्म पे लगता है। सी ने डिसीजन लिया या कोई, ठीक है, और उस प्रोजेक्ट में 30 लाख रुपए का नुकसान हो गया और तीनों का शेयर बराबर था, यानी कि ए को भी 10 लाख बियर करना पड़ा, बी को भी 10 लाख बियर करना पड़ा। आप ए और बी के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचो, तेरे गलत जजमेंट के चक्कर में मुझे 10 लाख का नुकसान हुआ, क्या वहाँ सेटिस्फैक्शन है? वहाँ कंफ्लिक्ट हो जाएँगे। यहाँ कम से कम ये तो सेटिस्फैक्शन, अच्छा चलो लॉस हुआ है, चल यार डिसीजन तो मेरे थे, तो एक सेटिस्फैक्शन रहता है दिमाग में कि अगर लॉस भी हुआ है तो जजमेंट तो मेरी ही रही है ना, और अगर प्रॉफिट हुआ है तो, तो वही फिर तो मैं सब कुछ ही हूँ, फिर तो इंसान को लगता है सब कुछ मैं ही कर रहा हूँ और, और कौन कर रहा है, ठीक है ना। तो इस बात का सेटिस्फैक्शन रहता है। ओके बात। लिमिटेशंस,
Limited resources.
Limited resources. अब सुन लो बाबू, ये हेडिंग कम से कम 4 या 5 बार रिपीट होगी, हर जगह पर रिपीट होगी। पार्टनरशिप में इरेज कर दिया, पार्टनरशिप फर्म में भी आने वाली है यही हेडिंग, ये हेडिंग फर्दर HUF में भी आएगी, तो अभी समझ लो बहुत अच्छे से बेटा। जब भी ये हेडिंग दिख जाए आपको लिमिटेड रिसोर्सेस, तो आपने क्या करना है, सब कुछ भूल के कंपनी से कंपेयर करना है।
सब कुछ भूल जाओ और कंपनी से कंपेयर करना शुरू कर दो। As compare to company, sole proprietor के पास कुछ रिसोर्सेज नहीं होते, बहुत लिमिटेड रिसोर्सेज हैं। कंपनी पे पता है कितने रिसोर्सेज हो सकते हैं? अंदाजा दे देता हूं, चलो कुछ क्लैरिटी हो जाएगी। Reliance Industries Limited, world's largest factory, कितनी? तीन महीना लग जाएंगे पैदल घूमना शुरू कर देना। समझ में आ रहे होंगे रिसोर्सेज की बात, ठीक है। वैसे भी आप जानते हो, ठीक है ना, इस टाइम इंडिया की भी सबसे बड़ी कंपनी हो चुकी है मार्केट कैपिटलाइजेशन वाइज, और HDFC bank number two, कुछ दस लाख करोड़ की कंपनी, और एचडीएफसी बैंक सात लाख करोड़ की कंपनी। तो आप समझ सकते हो क्या इतने रिसोर्सेज कोई SOLE PROPRIETOR आ सकता है? बेटा पार्टनर कंपनीज में क्या होता है, मेंबर की कोई लिमिट नहीं है। मैं एक सिंपल सी बात करता हूं, मान लो एक कंपनी में पांच लाख लोग मेंबर है, ठीक है, और सब सौ सौ रुपए ले आए, सिर्फ सौ सौ रुपए, पांच लाख मेंबर है, सौ सौ रुपए ले आए, कितने रुपए इकट्ठे हो गए? पांच करोड़। SOLE PROPRIETOR के लिए सोचो पांच करोड़। बेटा as compare to company sole proprietor के पास रिसोर्सेज की हमेशा ही कमी है। समझ आई बात? ओके बात। Next one is
Limited life of
limited life of a business concern. ये फीचर का सिक्स्थ पॉइंट है, लैक ऑफ बिजनेस कॉन्टिन्यूटी, कि बिजनेस में कॉन्टिन्यूटी नहीं है। एक इंसान है, डेथ हो गई तो इंसॉल्वेंसी हो गई तो इंप्रिजनमेंट हो गई तो फिजिकल एलिमेंट हो गई तो मेंटल एल हो गया तो बिजनेस में कम्स टू एन एंड, ये वही है, ठीक है। Next one is unlimited liability, ये भी पढ़ चुके हैं, ये लिखा हुआ पूरी बात। एंड नेक्स्ट वन, अब ये एक बड़े काम किया था, लिमिटेड मैनेजरियल स्किल्स या एबिलिटी।
limited
एबिलिटी बाबू अभी आप आराम से समझ लो इस बात को बाबू, कंपनी के कंपैरिजन में SOLE PROPRIETOR आपके मैनेजमेंट के स्किल्स कुछ भी नहीं है। आप एक इंसान हो, एक इंसान हो, एक इंसान कितने फंक्शंस में एक्सपर्ट हो सकता है? बिजनेस चलाने के लिए तो बहुत सारे फंक्शन में एक्सपर्ट होना पड़ता है। परचेज भी आपको देखनी है, प्रोडक्शन भी आपको देखना है, सेल्स भी आपको देखना है, फाइनेंस भी आपको देखना है, Accounts भी आपको देखना है, एडवर्टाइजिंग भी आपको देखना है, मार्केटिंग भी आपको देखना है, इन्वेंट्री कंट्रोल भी आपको देखना है, और एन नंबर ऑफ थिंग्स है। एक इंसान कितने काम एक्सपर्ट हो सकता है? एक, दो, तीन। ना तो आप हर काम में एक्सपर्ट हो और ना ही आपके पास रिसोर्सेज ज्यादा है। पहली लिमिटेशन, ना तो मैं हर काम में एक्सपर्ट हूं खुद और ना ही बेटा मेरे पास इतने रिसोर्सेज हैं कि एक्सपर्ट को अपॉइंट कर सकूं। इसलिए बेटा आपके मैनेजमेंट के स्किल्स लिमिटेड है। कभी किसी SOLE PROPRIETORSHIP फर्म को देखा जो एमएन, जो मल्टीनेशंस तक चली गई? कभी देखा? बता दो।
मैनेजमेंट के स्किल्स नहीं होते। समझ आई बात? और कंपनी में बेटा हर काम को करने के लिए एक्सपर्ट, बल्कि एक नहीं हजारों। Sales manager 20, purchase manager 25, production manager 30। समझ आ रहा है? एक एक्सपर्ट नहीं, एक्सपर्ट की टीम। अकेले रिलायंस के पास 200 चार्टर्ड अकाउंटेंट है, 200 एक कंपनी के पास। समझ रहे हो मैनेजमेंट के स्किल्स कहां जा रहे होंगे? समझ आई यार? ओके बात, SOLE PROPRIETORSHIP यहीं पर खत्म हो गया, ठीक है। पार्टनर।